तो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स वेलकम तो मैं चैनल एडवर्ड विंग्स एंड पंचायती एकाउंट एसिस्टेंट की रिजल्ट को लेकर हमने आखरी वीडियो बनाई थी और मैंने आप से कहा था कि 25 तक जो है रिजल्ट हो जाएगा पंचायती एकाउंट मुझे बार-बार काफी बच्चों ने जो कवरिज बेजी हैं आज हम उन कवरिज को डिसकस करेंगे कवरिज को डिसकस करने से पहले में जितने भी स्टूडेंट सिलेक्ट हुए हैं सिलेक्शन लिस्ट में जिन्नोंने फॉल किया है उन सब को मेरी तरफ से बहुत-बहुत म किएगा और खुद को डिमॉरलाइस मत कीजिए क्योंकि ये जिंदगी का आखरी चांस तो नहीं था आपको इससे पहले भी काफे चांस मिलेंगे आपको ये चांस भी मिला और आने वाले वक्त में भी आपको ये चांस मिलेगा और आने वाले वक्त में आपको बस यही देखन जी उस कामी को भरने की कोशिश कीजिएगा ताकि आने वाले टाइम में जो है आप उस कमी की वज़ा से आगे वाले आने वाले टाइम में आपको कोई नुकसान ना हो आने वाली जो भी एक्जाम से हैं बहुत सारे एक्जाम से आने वाले जे के बैंक का है Finance Department का है Then Transport Department का और भी काफी सारी पोर्स जो है Advertise already हो चुकी है KS की पोस्टें भी Advertise होने वाली है तो बहुत जादा chances आपके पास है तो इस चीज़ को लेकर आप Demoralize मत कीजिएगा खुद को इसी चीज़ पर बिलकुल चिपक के मत बैठ जाएगा कि मेरा नहीं हुआ तो बस सब मेरा हो ही नहीं पाएगा अगले एक्जाम की तैयारे कीजिए और भूल जाएगे इस पेपर को जो नहीं सिलेक्ट हो पाएं Let it be, जो हो गया सो हो गया आगे की तैयारे कीजिए आगे आपके लिए और चांस है और आगे वले चांसों को bright बनाने की गौशिश कीजिए ना कि आप इसी दुख को लेकर आप बैठ जाएंगी यहां नहीं हुआ है बस मेरा तो हो ही नहीं सकता तो यहीं बैठ कर रोने से अच्छा है आप अगली पेपर्स की तैयार कीजिए और अगली बार जो है कोई भी कमी पेशी मत छोड़िए और अगली लिस्ट में आप खुद को सिलेक्शन लिस्ट में ला कर रहीगा तो उन सब को मेरी तरह से आल दो बैस्ट है दो मिट्ट तो इंटर्प्शन के लिए सॉरी है तो सिलेक्टिड और अन सिलेक्टिड स्टूडेंट के लिए ये बात थी और अब हम आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं कि तीन कौरी जो है वो मेरे पास आई हैं अलगलग स्टूडेंट की अलगलग कौरी से तो हम एक एक करके तीनों कौरीस को देखेंगे और उनके क्या मैं आपके एल्प कर सकता हूँ वो मैं आपको यहाँ पर आज बताने की कोशिश करूँगा तो सबसे पहली कौरीस जो है सबसे पहला आम सवाल है कि जो स्कौर काड जो है वो तो रिलिस हो चुका है लेकिन अब सिलेक्शन लिस्ट जो है प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट आनी बाकी है जिसके बाद डाकूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा तो काफी सारे बच्चे यही सोच रहें कि लिस्ट जो है क्या वो डिस्टिक लेवल लिस्ट आने वाली है या तो यूटी लेवल के लिस्ट आने वाली है देखिए पोस्टें जो है वो डिस्टिक एडर की थी बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है लेकिन जहां तक लिस्ट आने की बात है और जहां तक मुझे पता है सूर्सिस के मताबिक तो लिस्ट जो है वो यूटी लेवल की ही आएगी क्योंकि यूटी बन चुकी है अब यूटी के रूल जो है वो फॉलो करने है तो लिस्ट जो होगी वो यूटी वाइज ही आएगी तो जो लोग ये सोच रहे हैं कि डिस्टिक लेवल की लिस्ट आएगी तो मैं उनसे सहमती नहीं रखता क्योंकि जहां तक मैंने सुना है जहां तक रूल्स कहते हैं अब यूटी जब से बनी है तो अब जो भी लिस्ट आएगी सेलेक्शन लिस्ट वो यूटी लेवल की ही आएगी तो डिस्टिक लेवल की लिस्ट नहीं आने वाली है यूटी लेवल की ही सेलेक्शन लिस्ट आपको आने वाले टैम में देखने को मिलेगी कब आएगी लिस्ट इसके बारे में हम exact तो नहीं कह सकते but within 10 days जो है वो लिस्ट आनी चाहिए और आपके result हुए I think 2-3 दिन हो चुके हैं यानि आने वाले एक week में आपको लिस्ट जो है वो देखने को मिल जाएगी दूसरी कवर बच्चों की थी वो थी कि Allotment of District में काफी स्टूटेंट्स का कहना था कि कहीं डिस्ट्रिक्स ऐसे हैं यूटी लेवल की बात करें यूटी लेवल का कट आफ जो है उसमें कहीं डिस्ट्रिक ऐसे हैं जहां पर जितनी सीद्सी वहां पर उससे कम बच्चे से लैक्ट है और कुछ डिस्ट्रिक ऐसे भी हैं जहां पर जितनी इससी उससे से जादा बच्चे भी इसलेक्ट हैं जमू की हमारे पास एक्जेम्पल है 154 sleepy and 200 सम्तिंक बच्चे जो है we जम्मो डिस्ट्रिक के ही अकेले सिलेक्ट हैं और बाकी कहीं सारी डिस्ट्रिक हैं जिनमें जितनी सीट्स थी उससे कम बच्चे सिलेक्ट हुएं तो उस केस में डिस्ट्रिक कैसे अलाट होंगे तो सबसे पहले तो जो भी सिलेक्टिड बंदे होंगे मान लीजिए कि एक डिस्ट्रिक में जितनी बहुत थी उससे कम बंदे सिलेक्ट हुएं तो पहले जो बच्चे उस डिस्ट्रिक के हैं उन सब को मुका मिलेगा उस डिस्ट्रिक में अलाट्मेंट का हैं और जो भी जादा जए जिसलैसे की ज मुले करैस उसके बाद जो भी फ्रेफरेंस में प्रेफरेंस में thing स्धूर घरददड्रेश में उस हसाब मे तुर्फे होएगा है काफी सारे मेसेजीज मुझे आए और कहा गया के सार ये बताइए कि क्या एक स्टूडेंट जो की ओपन कैटेगरी में यहां पर फॉल कर रहा है मेरिट लिस्ट में क्या वो अपनी कैटेगरी का यूज करके खुद को अपने प्रैफर डिस्टिक में एडमिट एडमेशन व इसा कोई रूल नहीं है और यहां पर मैं आपको नोटिफिकेशन भी बताता हूं जम्मो किश्मीर का सुरी जिकी सर्विस बोर्ड ने जो रिजल्ट काड डाला उसके साथ ही एनेक्जर एक के नीचे यह लिखा भी हो और यहां पर जे कैसे स्पी ने शरे आम लिखा हुआ पढ़ भी सकते हैं कि जम्मो और किश्मीर सर्विस सेलेक्शन बोर्ड शाल मेक्ट अलोकेशन अफ डिस्टिक इंद फिवर अफ सक्सेस्फुल कंडिडेट अफ्र टाकूमिट वेरिफिकेशन ऑन दा बेसिस आप मैरेट कम प्रेफरेंस मेथर्ड सब्जेक्ट तु दा फु अपर में से उठाके आप मुझे कैटेगरी में डालकर मुझे अपना प्रेफर डिस्टिक दे दीजिए तो जेकेशस्पी ऐसा कुछ नहीं करेगी जेकेशस्पी आपको डिस्टिक अलॉट करेगी वह आपसे पूछेगी नहीं कि आपको कौन सा डिस्टिक चाहिए जिस मेर कि यूज कर दो तो ऐसा नहीं होता और कोई भी एक्साम ऐसा नहीं है जहां पर कि आपने देखा हो कि ओपन में जो सिलेक्टिन जिसकी और यह को काटेगरी में डाल दिया जाए ऐसा कोई भी रूल जो है वो नहीं एक्जिस्ट करता है और ऐसा सोचना भी आइधिंक आप बड कब देना जूरी था तो ऐसा कोई रूल एगजिस्स नहीं करता और जैसा कि मैंने आपको नोटिफिकेशन में भी बता दिया है कि मेरिट कम प्रैफरेंस भी तोके मैडिट कम प्रैफरेंस मेतड़ का यूज होगा और उसके हिसाब से आपको डिस्टिक जो है उसके वाली है जिसमें हम successful candidate जो थे हमारे पुछ जिस्टी के जो successful candidate है जो toppers में आते हैं कोशिश करेंगे हम उनसे contact करें उन से बात करें उनके ideas जो है वो आपके साथ हम share करने की कोशिश करेंगे एक next video में तो बने रहीगा हमारे साथ और देखते रहीगा Edward Wings